नमस्कार दोस्तों, Examophobia यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। लास्ट टाइम हम लोगों ने सोलहवें नंबर के टेस्ट पेपर पे चर्चा कर चुके हैं यूपीपीसीएस के। आज जो है हम लोग dhyeya IAS के सत्रहवें नंबर के टेस्ट पेपर पे चर्चा करेंगे। इसके तहत हम लोग 150 क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, साथ ही इसके एक्सप्लेनेशन को भी हम लोग विस्तार से जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का test paper number 17 question number एक के साथ। क्वेश्चन नंबर पहला है, चित्तौड़गढ़ की संधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला स्टेटमेंट है कि यह संधि जहांगीर और राणा अमर सिंह के मध्य संपन्न हुई थी। दूसरा कथन है कि राणा ने मुगल बादशाह की अधीनता स्वीकार कर ली थी। तो बताइए यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन यहाँ पे सही होंगे, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। चित्तौड़गढ़ की संधि जो है सन 1615 ईस्वी में जहांगीर और राणा अमर सिंह के मध्य हुई थी और राणा ने जो है मुगल बादशाह की अधीनता स्वीकार कर ली थी और जहांगीर ने जो है राणा को चित्तौड़गढ़ वापस कर दिया था। ठीक है, इस प्रकार यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है चहार चमन नामक पुस्तक का लेखक था? चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो यहाँ पे देखा जाए तो शाहजहां के शासनकाल में जो है चंद्रभान ब्राह्मण जो थे वे पहले हिंदू कवि थे जिसने अबुल फजल की शैली को समन्वित कर एक नई शैली प्रस्तुत की और चहार चमन चंद्रभान की एक महत्वपूर्ण रचना थी। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर तीसरा, जो मिलान से संबंधित क्वेश्चन है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चयन करें। सूची फर्स्ट में हम देखते हैं और सूची सेकंड का मिलान करते हैं सूची फर्स्ट से। तो यहाँ पे सूची फर्स्ट में, में हम देखते हैं ए ऑप्शन में तो लैंड होल्डर्स सोसाइटी है, इसकी स्थापना किसने की थी? तो द्वारकानाथ टैगोर ने की थी, तो इसका मिलान दूसरे से हो जाएगा। अगला है पूना सार्वजनिक सभा, इसकी स्थापना जो है एम जी रानाडे ने की थी, तो इसका मिलान पहले से हो जाएगा। अगला है इंडियन एसोसिएशन, इसकी स्थापना सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने की थी। ठीक है, तो चौथे से मिलान हो जाएगा। डी ऑप्शन में है प्रार्थना समाज, तो इसका मिलान होगा आत्माराम पांडुरंग से, तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा। चौथा नंबर क्वेश्चन है कि गांधी जी ने रॉलेट सत्याग्रह के लिए किस राजनीतिक मंच का उपयोग किया था? तो यहाँ पे देखा जाए तो अखिल भारतीय राजनीति में गांधी जी का पहला साहसिक कदम जो था वो रॉलेट एक्ट के विरुद्ध वर्ष 1919 में प्रारंभ किया गया सत्याग्रह था। और गांधी जी ने रॉलेट सत्याग्रह के लिए तीन राजनीतिक मंचों का उपयोग किया। पहला होम रूल लीग और दूसरा खिलाफत और, और जो है तीसरा जो है सत्याग्रह सभा। तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये तीनों ही ऑप्शन ऊपर के सही थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पांचवा, जिन्ना द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाए जाने का आह्वान किया गया था? तो यहाँ पे देखा जाए पांचवें में सही जवाब है बी ऑप्शन, 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जो है मुक्ति दिवस मनाए जाने की घोषणा की गई थी। देखा जाए तो वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में हुए चुनावों में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडल का कार्यकाल जो है 28 माह तक ही चला और अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में सभी कांग्रेसी मंत्रिमंडलों ने जो है त्यागपत्र दे दिया। इसी खुशी में जो है जिन्ना द्वारा भारत के सभी मुसलमानों से 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस के दिन मुक्ति दिवस मनाए जाने का आह्वान किया गया। तो इसलिए यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छठवां। छठे नंबर क्वेश्चन में देखा जाए तो निम्नलिखित में से एक की रिपोर्ट को अवध के अधिग्रहण का जो है आधार बनाया गया। तो यहाँ पे देखा जाए तो सही जवाब है सी ऑप्शन आउट्रम। देखा जाए तो अठारह सौ चौवन ईस्वी में जेम्स आउट्रम को अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट नियुक्त किया गया और इसी की रिपोर्ट के, के आधार पर जो है 13 फरवरी अठारह सौ छप्पन को अवध का अधिग्रहण कर लिया गया। तो यहाँ पे सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सातवां, निम्नलिखित जो है ताम्र पाषाणिक पुरास्थलों में से कौन सा क्षेत्र जो है जोरवे संस्कृति के अंतर्गत आता है? जोरवे संस्कृति के अंतर्गत कौन सा पुरास्थल आता है? तो यहाँ पे देखा जाए सी ऑप्शन में पश्चिमी महाराष्ट्र आता है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। पश्चिमी महाराष्ट्र के जो है अहमदनगर और पुणे जिले के सभी जो है ताम्रपाषाणिक पुरास्थल जो है जोरवे संस्कृति के अंतर्गत आते हैं और इसमें जोरवे, नेवासा, दैमाबाद, नासिक, इनामगांव व सोनगांव इत्यादि जो है सम्मिलित है इसमें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठवां, सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। सूची फर्स्ट में जो है वैदिक शब्द दे रखा है, सूची सेकेंड में उसका अर्थ दे रखा है। तो यहाँ पे देखा जाए तो वैदिक शब्द है अरित्र, तो अरित्र का जो है अर्थ क्या होता है? पतवार। चौथे से मिलान हो जाएगा। कुसीत का मिलान होगा ऋण से और तच्छा का मिलान होगा बढ़ई से और कृष्ण अयस का मिलान होगा लोहा से। तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौवां, निम्नलिखित में से किस एक में सर्वप्रथम चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है? तो यहाँ पे सही जवाब है जबालो जल जपालोपनिषद से जो है ऐसा जो है आ, आ, एक जो है जबालोपनिषद एक ऐसा शब्द है जिसमें जो है चारों आश्रमों का ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां। दसवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो नहीं के लिए पूछा गया है, एक तरफ साहित्य है, दूसरी तरफ साहित्यकार है। तो यहाँ पे देखा जाए कादम्बरी की रचना जो है बाणभट्ट द्वारा की गई थी, ये जो है सही सुमेलित नहीं है क्योंकि इसके सामने हर्षवर्धन लिखा है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, निम्नलिखित में से किस एक जो है चोल शासक ने बहत्तर सौदागरों का एक जो है दूत मंडल चीन भेजा था? तो यहाँ पे जो है ग्यारहवें का सही जवाब है सी ऑप्शन, कुलोतुंग फर्स्ट ने, सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारहवां, निम्नलिखित शासकों में से किसने चार अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया था? तो यहाँ पे सही जवाब है वाकाटक शासक जो थे प्रवरसेन प्रथम, इन्होंने जो है चार अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया था और इसके साथ ही उसने अनेक वैदिक यज्ञ भी किए थे। तो यहाँ पे डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरहवां, राज्यपाल की शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप वर्णित है, तो ये वर्णित किसमें है? तो थर्टीन में देखा जाए तो ये वर्णित है अनुच्छेद एक सौ उनसठ में, तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन से या, या कौन सा अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की विशेषता है? अध्य अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की विशेषता है, यानी प्रेसिडेंशियल शासन प्रणाली की विशेषता कौन सी है? तो यहाँ पे देखा जाए तो फोर्टीन का सही जवाब है डी ऑप्शन जो है कार्यकारिणी का प्रमुख राष्ट्रपति होता है, राष्ट्रपति अपने मंत्रिपरिषद का चयन स्वयं करता है, राष्ट्रपति जो है व्यवस्थापिका को भंग नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऊपर के तीनों सही हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किसे सम्मिलित नहीं करता है? तो यहाँ पे हिंदू शब्द के अंतर्गत जो है बौद्ध, जैन एवं सिख शामिल हैं, जबकि पारसी इसमें शामिल नहीं है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पे देखा जाए तो 16 का देखा जाए तो यहाँ पे जो है पहला कथन है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित अनुच्छेद 21 विधायिका तथा कार्यपालिका दोनों के विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है। दूसरा कथन है इस प्रकार का संरक्षण जो है नागरिक व विदेशी सभी व्यक्तियों को प्राप्त है। ठीक है, तो यहाँ पे 16 में देखा जाए तो सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, क्योंकि दोनों ही कथन यहाँ पे असत्य हैं, क्योंकि जो है अनुच्छेद 21 के अनुसार किसी व्यक्ति को उसके प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। तो इसलिए यहाँ पे दोनों कथन गलत हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला है प्राकलन समिति का कार्यकाल 2 वर्ष का होता है। दूसरा कथन है इस समिति का क-, जो कार्य बजट है इसमें जो है सम्मिलित अनुमानों की जांच करना और लोक व्यय मितव्यय, मितव्ययिता के सुझाव देना। ठीक है, इसमें सम्मिलित है, तो इसमें पूछा गया है कि कौन से कथन यहाँ पे सही है। तो 17 में हम देखते हैं कि दूसरा कथन यहाँ पे सही है। ठीक है, पहला यहाँ पे गलत हो जाता है, क्योंकि जो है प्राकलन समिति में जो है पहले समझ लेते हैं तो 30 मेंबर होते हैं और केवल लोकसभा के लिए ही ये लोग जाते हैं, और इस समिति के जो सदस्यों का कार्यकाल है वो केवल 1 वर्ष का होता है, ना कि 2 वर्ष का। ठीक है, इसलिए पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, दूसरा सही है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18। नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन, दूसरे को कारण कहा गया है। अभिकथन है कि परमाणु विद्युत उदासीन होते हैं, कारण है कि परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉन की संख्या के बराबर होती है। तो नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करें। ठीक है, तो कूट में दे, दे रखा है तो उसके अनुसार देखते हैं तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या कर रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19। 19 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस एक सातवाहन शासक को वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे 19 में हम लोग ये देखते हैं तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही है कि गौतमी पुत्र जो है सातकर्णी को जो है सातवाहन शासन, अ, शासक को, अ, शासक था, इसे वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है, गौतमी पुत्र सातकर्णी को। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है। तो इसका प्रयोग होता है रंगीन रसायनों के मिश्रण को पृथक करने की एक रासायनिक तकनीक है यह। तो यहाँ पे जो है सही जवाब होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। तो बालू का मिलान किससे होगा? सिलिकॉन से। ठीक है, तीसरे से। हीरा का मिलान होगा कार्बन से, और संगमरमर का मिलान होगा कैल्शियम से, और माणिक्य का मिलान होगा एल्युमिनियम से। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से किस एक का प्रयोग ट्यूमर का पता लगाने में किया जाता है? तो यहाँ पे सही जवाब है आर्सेनिक 74 का प्रयोग जो है ट्यूमर का पता लगाने के लिए किया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है हाइड्रोजन तत्व के संबंध में असत्य कथन है? तो यहाँ पे जो है यह यहाँ पे डी ऑप्शन असत्य है कि नाभिक में केवल एक न्यूट्रॉन होता है, ये कथन जो है असत्य है। हाइड्रोजन जो है आवर्त सारणी का प्रथम तत्व है और इसके खोजकर्ता जो थे जो है हेनरी कैवेंडिश थे और इसकी परमाणु संख्या एक होती है और इसके नाभिक में सिर्फ एक प्रोटॉन पाया जाता है, जबकि इसके नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता है, इसलिए ये कथन जो है असत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित में से कौन से जो है संघ सूची के विषय हैं? पहला राष्ट्रीय राजमार्ग, दूसरा है महापत्तन, तीसरा है कृषि आय पर कर, चौथा है मादक लिकर और पांचवा है जो है वायदा बाजार। तो यहाँ पे देखा जाए तो पूछा गया है संघ सूची का, तो राष्ट्रीय राजमार्ग, महापत्तन, वायदा बाजार, ठीक है, बाकी ये दोनों राज्य सूची के विषय हैं। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? C option. अगला है क्वेश्चन नंबर 25, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चयन करें। सूची फर्स्ट में दे रखा है अनुच्छेद, सूची सेकंड में दे रखा है उपबंध। तो अनुच्छेद 54 का मिलान होगा राष्ट्रपति के निर्वाचन से, ठीक है, तो तीसरे से मिलान हो जाएगा। अनुच्छेद, अनुच्छेद 56 का मिलान होगा राष्ट्रपति की जो है पदावधि से, तो पहले से मिलान होगा। अनुच्छेद 57 का मिलान होगा राष्ट्रपति की पुनर्निर्वाचन पात्रता से, तो यहाँ पे चौथे से हो जाएगा। अनुच्छेद 61 का मिलान होगा राष्ट्रपति पर महाभियोग से, ठीक है, तो इस प्रकार यहाँ पे सही जवाब होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, संविधान की तीसरी अनुसूची में निम्नलिखित में से किसके लिए शपथ या प्रतिज्ञान के प्रारूप शामिल हैं? पहला है राज्य के मंत्री, दूसरा है संसद के सदस्य, तीसरा है राज्यों के राज्यपाल, चौथा है राज्य विधानमंडल के सदस्य। तो यहाँ पे देखा जाए तो तीसरी अनुसूची में जो है, जो है, आ, जो है ये तो सब शामिल है, लेकिन राज्यों के राज्यपाल इसमें शामिल नहीं होते, ये गलत है। तो यहाँ पे सही जवाब होगा सी ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि जो है तीसरी अनुसूची में केंद्रीय मंत्री और राज्य के मंत्री और संसद के सदस्य और राज्य विधानमंडल के सदस्य और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश शामिल होते हैं, लेकिन राज्यों के राज्यपाल शामिल नहीं होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27। 27 नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही हैं? पहला कथन है कि जो है वह संसद के संयुक्त अधिवेशन का आह्वान कर सकता है। दूसरा कथन है कि लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय समुदाय के व्यक्तियों को मनोनीत करता है। तो यहाँ पे कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे देखा जाए 27 में तो एक सौ संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन के लिए सीटों के आरक्षण को समाप्त कर दिया गया है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे जो है दूसरा स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक है, और एस सी एस टी के लिए आरक्षण को 10% तक बढ़ा दिया गया। तो यहाँ पे जो है केवल पहला स्टेटमेंट सही होगा, इसलिए यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, राज्य विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक को राज्यपाल के पास भेजे जाने पर क्या होता है? पहला यह है कि विधेयक को स्वीकृत कर सकता है वह, दूसरा है धन विधेयक को पुनर्विचार के लिए वापस कर सकता है, तीसरा कथन है कि राष्ट्रपति के विचार के लिए सुरक्षित रख सकता है। तो उपरोक्त में से जो है आ, कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे 28 में देखा जाए तो पहला तीसरा स्टेटमेंट सही है, जबकि दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, क्योंकि राज्यपाल जो है विधेयक को स्वीकृत कर सकता है या स्वीकृति के लिए रोक सकता है, या विधेयक को यदि वह धन विधेयक ना हो तो विधानमंडल के पास पुनर्विचार के लिए वापस कर सकता है, विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए सुरक्षित रख सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस। उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि वित्तीय समावेशन की निम्न योजनाओं के जो है प्रारंभ होने का सही कालक्रम क्या है? तो यहाँ पे है लघु उद्यमी क्रेडिट कार्ड योजना, तो यह शुरू हुई, ठीक है, 2001 में। और किसान क्रेडिट कार्ड योजना शुरू हुई उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में। स्वरोजगार क्रेडिट कार्ड योजना शुरू हुई 2003 में। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला है क्वेश्चन नंबर 30, कपाट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला है कि इसका गठन 1 सितंबर 1986 को किया गया और दूसरा है इसका मुख्यालय हैदराबाद में है। तो यहाँ पे देखा जाए तो पहला स्टेटमेंट सही है जबकि दूसरा गलत है, क्योंकि इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसका मुख्य उद्देश्य यह था कि ग्रामीण समृद्धि के लिए परियोजनाओं के जो है क्रियाकलाप में स्वैच्छिक कार्य को प्रोत्साहन देना और उनमें मदद करना इसका प्रमुख लक्ष्य था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन और दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में कहा गया है कि सार्वजनिक सीमित कंपनी में जोखिम उठाने वालों की संख्या अधिक होती है। दूसरा है इसका कारण, कंपनी अपने अंशों या शेयरों की बिक्री से पूंजी का संग्रहण करती है। तो नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें आप। तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे पहला कथन यहाँ पे सही हो जाता है, ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 32, विनिवेश को रखा जा सकता है। तो विनिवेश को जो है कहाँ रखा जा सकता है? पूंजी प्राप्तियों के अंतर्गत रखा जा सकता है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 33, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? नहीं के लिए पूछा गया है तो एक तरफ अनुच्छेद है, दूसरी तरफ उनकी विषय वस्तु है। तो अनुच्छेद 243 ई में देखा जाए तो इसके तहत देखा जाए तो जो है यहाँ पे आ, इसका मिलान सही है। अनुच्छेद 243 जो है के इसका भी मिलान सही है। अनुच्छेद 243 जी में देखा जाए तो इसके तहत आता है पंचायतों की शक्ति, प्राधिकार तथा उत्तरदायित्व, इसलिए ये मिलान जो है सही नहीं है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा अनुच्छेद 243 एच के तहत देखा जाए, ठीक है, तो इसके तहत जो है पंचायतों का करारोपण और शक्तियाँ आता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे मिलान गलत था। बाकी 243 सी के तहत पंचायतों का गठन आता है, तो ये भी जो है करेक्ट था मिलान, ये भी करेक्ट था, ये भी करेक्ट था, गलत सी ऑप्शन था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग का गठन राज्य विधानमंडल के आग्रह पर केवल राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। दूसरा कथन है कि संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग एक संवैधानिक निकाय है। तो यहाँ पे सही कथन का चुनाव करें, ठीक है। तो यहाँ पे चौंतीस में देखा जाए तो दोनों ही कथन यहाँ पे जो है गलत है, ठीक है। तो संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग का गठन जो है राज्य विधानमंडल के आग्रह पर संसद द्वारा किया जा किया जाता है और इस प्रकार संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग एक वैधानिक निकाय है, ना कि संवैधानिक निकाय, इसलिए यहाँ पे डी ऑप्शन सही है, दोनों कथन गलत हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, भारत का महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है वह देश का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है। दूसरा कथन है कि महान्यायवादी को संसद द्वारा निर्धारित पारिश्रमिक मिलता है। तो उपरोक्त में से सही कथन का चुनाव करें। तो यहाँ पे पैंतीस में देखा जाए तो यहाँ पे केवल पहला ऑप्शन सही है, जबकि दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाता है। वह देश का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है, परंतु संविधान में महान्यायवादी का पारिश्रमिक तय नहीं किया गया है, उसे राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित पारिश्रमिक मिलता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि चुनाव आयोग एक अखिल भारतीय संस्था है। दूसरा कथन है कि संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है। तीसरा स्टेटमेंट है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक का वेतन उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर होता है। चौथा कथन है कि भारत के महान्यायवादी का कार्यकाल पाँच वर्ष या बासठ वर्ष की आयु तक होता है। तो उपरोक्त में से सही कथन का चुनाव करें। तो यहाँ पे छत्तीस में देखा जाए तो यहाँ पे जो है तीनों स्टेट, तीन स्टेटमेंट सही है, पहला, दूसरा, तीसरा, लेकिन जो है चौथा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाता है, क्योंकि महान्यायवादी के कार्यकाल को संविधान द्वारा निश्चित नहीं किया गया और संविधान में उसको हटाने को लेकर भी कोई मूल व्यवस्था नहीं की गई है। वह अपने पद पर राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण किए रहता है। तो यहाँ पे चौथा स्टेटमेंट गलत था, बाकी पहला, दूसरा, तीसरा सही था।
अगला है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। तो सूची फर्स्ट में देखा जाए तो संविधान का भाग है, सूची सेकेंड में विषय है। ठीक है, तो जो है भाग नाइन ए में देखा जाए तो यहाँ पे नगर पालिकाओं का जिक्र है, तो दूसरे से मिल जाएगा। भाग दस में जो है देखा जाए तो अनुसूचित एवं जनजाति क्षेत्र से मिल जाएगा। ठीक है, भाग नाइन बी में जो है सहकारी समिति से मिल जाएगा। ठीक है, भाग जो है चौदह ए में जो है ट्रिब्यूनल से मिल जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, ऋण की सीमाओं में परिवर्तन करना साख नियंत्रण की कौन सी रीति के प्रयोग द्वारा संभव है? ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब है ए ऑप्शन, गुणात्मक साख नियंत्रण। ए ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस, सरकार के व्यय, कराधान और उधार लेने से संबंधित नीति क्या कहलाती है? तो यह नीति कहलाती है जो है राजकोषीय नीति। ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर चालीस, बोल्ट पीपीपीपी मॉडल के अंतर्गत ओ का आशय क्या होता है? तो यहाँ पे जो है ओ का आशय क्या होता है? तो ओ का आशय होता है ऑन। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होता है। ट्रिपल पी मॉडल के अंतर्गत जो है बोल्ट से आशय होता है बिल्ड ऑन लीज ट्रांसफर। इसी प्रकार एक जो शब्द होता है बोट, यानी बिल्ड जो है ऑपरेट ट्रांसफर। और आ, माना जाए तो ट्रिपल पी मॉडल्स जो है सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के बीच की स्थिति का एक रूप है और इसके अंतर्गत जो है परियोजना का डिजाइन, निर्माण और अस्थायी रूप से संचालन निजी क्षेत्र द्वारा किया जाता है और अंततः जो है आ, सरकार को हस्तांतरित कर दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, भारत में सकल मूलवर्धन मूलवर्धन की अवधारणा को कब अपनाया गया? तो इस अवधारणा को जो है जो है 2015-16 में अपनाया गया। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसका आशय यह होता है, ये देश की अर्थव्यवस्था से संबंधित है, जैसे कि प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र द्वारा किया गया कुल अंतिम वस्तुओं व सेवाओं के उत्पादन का मौद्रिक मूल होता है, तो उसी की ये प्रक्रिया है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट था। अगला है क्वेश्चन नंबर बयालीस, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। तो पहला पहली सूची में देखा जाए तो राजनीतिक संगठन है, दूसरी सूची में देखा जाए तो संस्थापक है। तो ए ऑप्शन में देखा जाए तो लैंड होल्डर्स सोसाइटी है, तो इसके संस्थापक है द्वारिकानाथ टैगोर। दूसरे से मिलान हो जाएगा बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना जो है जॉर्ज थॉम्सन ने किया था, तो तीसरे से मिलान हो जाएगा ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना राजा राधाकांत देव ने किया था, तो पहले से मिलान हो जाएगा। इंडियन लीग की स्थापना शिशिर कुमार घोष ने की थी, तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43। 43 नंबर क्वेश्चन है कि काकोरी ट्रेन एक्शन यानी काकोरी कांड में निम्न में से किस क्रांतिकारी को फैजाबाद में फांसी दी गई? ठीक है, तो जो क्रांतिकारी थे उनमें रोशन लाल को जो है नैनी यानी प्रयागराज में फांसी दी गई, राम प्रसाद को जो है गोरखपुर में, राजेंद्र लाहिरी को जो है गोंडा में, अशफाक उल्ला खां को फैजाबाद में। तो यहाँ पे जो है, जो है डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि अशफाक उल्ला खां का नाम नहीं है यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 44, बाल गंगाधर तिलक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है वे भारत के बेताज बादशाह के रूप में प्रसिद्ध थे। दूसरा कथन है वेलेंटाइन चिरोल ने इन्हें भारतीय अशांति का जन्मदाता कहा। तीसरा स्टेटमेंट है कि इन्होंने वर्ष 1909 में लाहौर में कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की। चौथा कथन है ये गीता रहस्य नामक पुस्तक के लेखक थे। तो उपरोक्त में से सही कथन का चुनाव करें। तो यहाँ पे जो है पहला, दूसरा और चौथा स्टेटमेंट सही है, तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जबकि वे जो है अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कभी भी अध्यक्ष नहीं रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे तीसरा गलत था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। तो कांग्रेस अधिवेशन दे रखा है सूची फर्स्ट में, सूची सेकंड में अध्यक्षता दे रखी है। ठीक है, तो यहाँ पे इलाहाबाद जो है दे रखा है अठारह सौ बानवे में, तो इसकी अध्यक्षता जो थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने किया था। और सूरत में जो है कांग्रेस अधिवेशन, ठीक है, 1907 में हुआ था, रास बिहारी बोस ने किया था। ठीक है, अगला है मद्रास में जो अधिवेशन हुआ 1914 में, ठीक है, भूपेंद्र नाथ बोस ने किया था। ठीक है, और डी ऑप्शन है हरिपुरा 1938 में, इसकी अध्यक्षता जो है सुभाष चंद्र बोस ने की थी। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46, 1857 पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब है सी ऑप्शन एस एन सेन है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47, उत्तर प्रदेश में न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या निवास करती है। तो ये जनसंख्या गौतम बुद्ध जिले में तथा सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रयागराज जिले में निवास करती है। ग्रामीण जनसंख्या कहाँ पे है? गौतम बुद्ध नगर में। ठीक है, और जो है आ, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या जो है प्रयागराज जिले में निवास करती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित में से किस एक घटना के समय तीन झंडे कांग्रेस का तिरंगा, लीग का हरा और बीच में कम्युनिस्ट पार्टी का लाल झंडा एक साथ चलते थे? तो ये जो है शाही नौसेना विद्रोह के दौरान जो है, जो 18 फरवरी 1946 को हुआ, इसमें जो है तीन झंडे एक साथ चलते थे। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास, लाल मृदा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? तो लाल मिट्टी का विस्तार जो है देश में लगभग 6.1 लाख वर्ग किलोमीटर यानी देश के लगभग 18.6 प्रतिशत भूभाग क्षेत्र पर है और यह मृदा जो है देश की जालोर मृदा जो 15 लाख वर्ग किलोमीटर के दायरे में है, ये द्वितीय विशालतम वर्ग है। तो यहाँ पे जो है पहला कथन यहाँ पे असत्य है, ठीक है, जबकि जो है बी, सी और डी जो है सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचास, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करें। तो अभी कथन ए में देखा जाए तो ठंडे देशों में अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है और इसका कारण है कि अल्कोहल का जो है द्रवांक उच्चतर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पचास में हम देखते हैं तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही जवाब होगा क्योंकि ए तो करेक्ट है परंतु आर यहाँ पे गलत है, क्योंकि अल्कोहल का द्रवांक जो है निम्नतर होने के कारण ठंडे स्थानों पर इसका हिमांक काफ़ी नीचे होता है, जिससे शून्य से काफ़ी कम तापमान हो जाने पर भी यह द्रव अवस्था में ही बना रहता है। यही कारण है कि ठंडे देशों के लिए पारे की अपेक्षा अल्कोहल तापमापी बेहतर साबित होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यावन। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि बर्क ने किसे चूहा और नेवला, चूहा और नेवला और अन्याय का मुखिया इत्यादि संज्ञाओं से संबोधित किया? तो यहाँ पे सही जवाब है वारेन हेस्टिंग। वारेन हेस्टिंग जो है भारत के एकमात्र गवर्नर जनरल था जिस पर जो है बर्क ने महाभियोग का मुकदमा दायर किया और बर्क ने हेस्टिंग को चूहा और नेवला और एक झूठा बैलों का ठेकेदार और अन्याय का मुखिया इत्यादि संज्ञाओं से संज्ञाओं से निर्वाचित किया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बावन, किस देश के, किसी देश के भुगतान संतुलन की अनुकूलता या प्रतिकूलता का निर्णय किससे होता है? तो यह जो है चालू खाते से होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक जो है पारिभाषिक शब्दावली वाणिज्यिक बैंकों द्वारा सरकार को उधार दिए जाने से संबंधित है? ठीक है, तो यहाँ पे तिरपन का सही जवाब है बी ऑप्शन जो है स्टेट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, ठीक है, जिसको जो है संवैधानिक तरलता अनुपात कहा जाता है। ठीक है, यह जो है इसके माध्यम से जो है वाणिज्यिक बैंक सरकार को दीर्घावधि ऋण प्रदान करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवन, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक जारी किया जाता है। तो यह सूचकांक जो है केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा मासिक आधार पर जारी किए जाते हैं। इसके लिए 2011-12 को आधार वर्ष माना गया है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचपन, निम्नलिखित में से किसमें गुणसूत्र नहीं होते हैं? तो यहाँ पे देखा जाए तो छिपकलियों की अनेक प्रजातियों सहित अनेक सरीसृपों में लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं। इनमें लिंग निर्धारण जो है पर्यावरणीय ताप से होता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला है जंपिंग जीन के सिद्धांत के प्रतिपादक जो है मैकलिंगटोंग थे। दूसरा है उन्होंने गन्ने के पौधे पर आनुवंशिकता का अध्ययन किया था। तो यहाँ पे बताइए कौन सा कथन सही जवाब होगा। इन्हें जो है उन्नीस सौ तिरासी में जो है इस खोज के लिए चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार भी प्रदान किया जा चुका है और इन्होंने मक्का के पौधे पर जो है आनुवंशिकता का अध्ययन करते समय इस सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। तो यहाँ पे केवल पहला कथन सही है, ठीक है, जबकि दूसरा यहाँ पे गलत है, क्योंकि गन्ने का नहीं मक्के के पौधे पे किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, ऐसे रसायन जिनका प्रयोग मानसिक तनाव कम करने तथा अवसाद दूर करने में किया जा किया जाता है वे क्या कहलाते हैं? तो ऐसे रसायन जिनका प्रयोग मानसिक तनाव कम करने तथा अवसाद दूर करने में किया जाता है ये जो है प्रशांतक कहलाते हैं। उदाहरण के लिए रेजरपाइन या ल्यूनल या सिकोनल। तो यहाँ पे सही जवाब होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, निम्नलिखित में से कौन सा क्लोरोफिल का घटक नहीं है? तो क्लोरोफिल एक जो है प्रोटीन युक्त जो है जटिल रासायनिक यौगिक है। यह वर्णक पत्तों के हरे रंग का कारण है और मैग्नीशियम क्लोरोफिल का प्रमुख तत्व है और मैग्नीशियम के अतिरिक्त जो है क्लोरोफिल में कार्बन कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन व ऑक्सीजन उपस्थित रहते हैं। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनसठ है, निम्न में से कौन सा हार्मोन मानव शरीर में रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को जो है विनियमित करता है? तो यहाँ पे देखा जाए तो उनसठ का सही जवाब है बी ऑप्शन पैराथायराइड हार्मोन। यहाँ पे जो है बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर साठ है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए डी ऑप्शन सही सुमेलित नहीं है कि रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण जो है किडनी करती है, ये सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देखा जाए मानव में रक्त की मात्रा का नियंत्रण जो है अग्नाशय द्वारा स्रावित इंसुलिन हार्मोन्स द्वारा होता है, ना कि किडनी द्वारा। बाकी ए, बी और सी मिलान सही है। ठीक है, आगे बढ़ते देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ है, भूतलिंगम समिति का संबंध किससे है? तो इस समिति का संबंध जो है मजदूरी, आय और कीमतों से है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सी ऑप्शन। अगला है क्वेश्चन नंबर बासठ है, कृषि विपणन के में मध्यस्थों की भूमिका को कम से कम करके कृषकों को उनकी उपज का अधिकतम मूल्य दिलाने के उद्देश्य से राष्ट्रीय कृषि बाजार का शुभारंभ कब किया गया? यानी ई नैम का शुभारंभ कब किया गया? तो इस, इसका शुभारंभ जो है चौदह अप्रैल 2016 को किया गया। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, वायसराय लॉर्ड कर्जन के समय की निम्नलिखित घटनाओं को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। पहला है पुलिस विभाग में जो है सीआईडी की स्थापना, दूसरा है सहकारी उधार स, जो है समिति अधिनियम, तीसरा है इंपीरियल जो है कैडेट कोर की स्थापना, चौथा है सिंचाई आयोग की स्थापना। तो यहाँ पे तिरसठ में देखा जाए तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है, क्योंकि जो है लॉर्ड कर्जन जिसे भारत का सर्वाधिक आलोक आलोकप्रिय, ठीक है, आलोकप्रिय जो है वायसराय माना जाता है, उसके शासनकाल में जो है उन्नीसवीं उन्नीस सौ ईस्वी में जो है इंपीरियल कैडेट कोर की स्थापना हुई, ठीक है, 1900 में। और 1901 में जो है सर कॉलिन स्कॉट मान क्रीफ की अध्यक्षता में सिंचाई आयोग का गठन किया गया। तो 1901 में सिंचाई आयोग की स्थापना हुई और 1903 ईस्वी में जो है पुलिस विभाग में सीआईडी की स्थापना हुई, तो 1903 में। और 1904 में जो है सहकारी उधार समिति अधिनियम पारित किया गया, तो इसलिए यहाँ पे ये ऑप्शन करेक्ट था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंसठ, पाबना विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है यह विद्रोह 1873 में सरकार द्वारा लगान की दर बढ़ा देने के कारण हुआ। दूसरा कथन है कि बंकिम चंद्र चट्टो चट्टोपाध्याय और रमेश चंद्र दत्त जैसे बुद्धिजीवियों ने इस विद्रोह का समर्थन किया। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे देखा जाए तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही है, जबकि पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, क्योंकि 1873 से 1876 ईस्वी तक बंगाल के पाबना जिले में जो है पाबना विद्रोह चालू रहा और इस विद्रोह का मुख्य कारण जो था तो जमींदारों द्वारा लगान की दर काफ़ी बढ़ा देना था और इसलिए यहाँ पे पहला कथन गलत था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, निम्न में से किसके लेखन शैली की प्रशंसा करते हुए बेंथम ने कहा था कि इस शैली के साथ एक हिंदू का नाम न जुड़ा होता तो हम यह समझाते कि यह बहुत ही उच्च जो है क्षितिज अंग्रेजी कलम से निकली है। तो यहाँ पे जो है सही जवाब है बी ऑप्शन, राजा राम मोहन राय। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छाछठ। छाछठ नंबर क्वेश्चन है कि अंतरिम सरकार के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि 2 सितंबर 1946 ईस्वी को पंडित नेहरू ने 14 सदस्यीय अंतरिम सरकार का गठन किया। दूसरा है मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में 28 अक्टूबर को शामिल हुई। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? ठीक है, तो यहाँ पे छाछठ में देखा जाए तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है सही है, ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है, क्योंकि जो है 2 सितंबर 1946 ईस्वी को पंडित नेहरू के नेतृत्व में जिस अंतरिम सरकार का गठन हुआ उसमें जो है कुल 12 मेंबर थे, ना कि 14 मेंबर, इसलिए यहाँ पे पहला गलत हो गया। दूसरी तरफ प्रारंभ में मुस्लिम लीग इसमें शामिल नहीं हुई, परंतु 26 अक्टूबर को मुस्लिम लीग ने पाँच सदस्यों, मुस्लिम लीग के पाँच सदस्य जो है इसमें शामिल हो गए, तो इसलिए यहाँ पे दूसरा स्टेटमेंट भी गलत हो गया।
अगला है क्वेश्चन नंबर सड़सठ, चमकौर का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? तो चमकौर का युद्ध जो है गोविंद सिंह और मुगल सेना के बीच 1705 ईस्वी में हुआ था। इस युद्ध में जो है गोविंद सिंह के दोनों बेटे अजीत सिंह और जुझार सिंह मारे गए। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 68, बंगाल के नवाबों को उनके शासनकाल के सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे जो है बंगाल की स्वतंत्र राज्य की स्थापना जो है मुर्शिद कुली खान ने की और 1717 से 1727 ईस्वी तक बंगाल का वह नवाब रहा। और इसके बाद जो है शुजाउद्दीन 1727 से सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी और अली वर्दी खां 1740 से सत्रह सौ छप्पन ईस्वी और सिजादु सिराजुद्दौला जो है सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी तक बंगाल के नवाब रहे। तो इस प्रकार यहाँ पे डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 69, खून के बदले खून किस क्रांतिकारी संगठन का उद्देश्य था? तो कोलकाता में जो है अनुशीलन समिति की स्थापना जो 1907 में हुई थी, उस, उसमें जो है किसने की थी इस समिति की स्थापना? तो बारीन्द्र घोष और भूपेंद्र दत्त ने की थी और इस संगठन का मुख्य उद्देश्य खून के बदले खून था। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर। सत्तर नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में कह रहा है कि सुभाष चंद्र बोस और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1928 ईस्वी में ऑल इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की। इसका कारण है कि यह लोग जो है औपनिवेशिक शासन के विपरीत अंग्रेजों से पूर्ण स्वतंत्रता के पक्ष में थे। तो नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करें। तो यहाँ पे जो है देखा जाए तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट सही है, पहला दूसरा दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या कर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, निम्न पर विचार करें। पहला एक्स किरणें, दूसरा गामा किरणें, तीसरा अल्फा किरणें, चौथा बीटा किरणें। तो उपरोक्त में से कौन सी किरणें जो है प्रकृति में विद्युत चुम्बकीय होती हैं? तो यहाँ पे देखा जाए तो एक्स किरणें एवं गामा किरणें जो है प्रकृति में विद्युत चुम्बकीय होती हैं, इसलिए यहाँ पे पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही हो जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, लोक नृत्य राहुला का संबंध यूपी के निम्न में से किस एक क्षेत्र से है? तो इसका संबंध जो है यूपी के बुंदेलखंड से है, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, खुजली के रोग जो है इसके बीच का कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यहाँ पे सही जवाब है तिहत्तर का जो है कवक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, गरीबी दुष्चक्र को चक्रीय संचयी अंतर प्रक्रिया की संज्ञा किसने प्रदान की? तो ये जो है गुन्नार मिर्डल ने जो है प्रदान की, बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर, निम्न पर विचार करें। एक तरफ तंबाकू बोर्ड ये गुंटूर में है, ये लिखा है। भारतीय अंगूर प्रसंस्करण बोर्ड पुणे में है, चाय बोर्ड हैदराबाद में, तो यहाँ पे जो है कोलकाता होना चाहिए था।
तो ये गलत है। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? आ, सही के लिए पूछा गया तो पहला दूसरा सही है, बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, पसीना शरीर को ठंडा करता है क्योंकि जो है पसीना स्तनधारियों की त्वचा में स्थित ग्रंथियों से निकलने वाला एक तरल पदार्थ है और मनुष्यों में मुख्य रूप से पसीना तापमान नियंत्रक का कार्य करता है। अतः अत्यंत गर्मी में पसीने की वाष्पीकरण के कारण जो है ठंडा प्रभाव रहता है, इसलिए यहाँ पे जो है बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 77, मुगल काल में केलिको क्या था? तो जो है मुगल काल में केलिको क्या था? तो यहाँ पे सही जवाब है ए ऑप्शन, एक प्रसिद्ध बंदरगाह था। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 78, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि मुगलों के जो है राजत्व की अवधारणा तुर्क मंगोल परंपरा पर आधारित थी। दूसरा कथन है कि मुगल बादशाहों ने नाम मात्र के लिए खलीफा का आधिपत्य स्वीकार किया। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे 78 में देखा जाए तो यहाँ पे केवल पहला स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा यहाँ पे गलत हो जाता है, क्योंकि जो है मुगल बादशाहों ने नाम मात्र के लिए भी खलीफा का आधिपत्य स्वीकार नहीं किया था, जबकि क्वेश्चन में कह रहा है कि स्वीकार किया था, इसलिए दूसरा स्टेटमेंट गलत है। अगला है क्वेश्चन नंबर 79, दारा शिकोह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए तो दारा शिकोह के बारे में ए ऑप्शन सही नहीं है कि ये सूफियों की जो है नक्शबंदी सिलसिले का अनुयायी था। ठीक है, दारा शिकोह कौन था? शाहजहां का बड़ा पुत्र था, जिसे शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की उपाधि प्रदान की, और दारा शिकोह सूफियों के कादरी परंपरा का अनुयायी था और इसके प्रारंभिक गुरु मियाँ मीर थे, किंतु बाद में इसने जो है मुला शाह बदख्शी की जो है शिष्यता ग्रहण कर ली और औरंगजेब ने इसे रईस उल मुलाहिद अर्थात अपधर्मी शाहजादा की उपाधि दी। और दारा शिकोह ने जो है काफ़ी सारी पुस्तकों की रचना की, जिनमें से एक है सकीनत उल औलिया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अस्सी, अस्सी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस अभिलेख में भगवान विष्णु को मधुसूदन कहा गया है? तो कुमार गुप्त के समय के जो है गंगधर अभिलेख में भगवान विष्णु को मधुसूदन कहा गया है, जबकि स्कंदगुप्त के जूनागढ़ अभिलेख में विष्णु भगवान के वामन अवतार का उल्लेख मिलता है, जबकि उदयगिरी गुहा अभिलेख में विष्णु के वराह अवतार का उल्लेख है, जबकि प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त के, समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का उल्लेख मिलता है। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? सी ऑप्शन, गंगधर अभिलेख। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यासी, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि आभीर वंश का संस्थापक ईश्वर सेन था। दूसरा कथन है कि इक्ष्वाकु वंश का संस्थापक श्री शांतमूल था। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? ठीक है, तो यहाँ पे इक्यासी में ये देखते हैं तो यहाँ पे दोनों कथन सही है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयासी, निम्न कथनों पर विचार करें तथा सत्य कथन की पहचान करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश में वायु अपरदन प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्रों में अधिक है। दूसरा है अवनालिका अपरदन से उत्तर प्रदेश का इटावा जिला सर्वाधिक प्रभावित है। ठीक है, तो यहाँ पे दोनों कथन सही जवाब हो जाएंगे। सी ऑप्शन कथन, सी ऑप्शन सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरासी, झील पर्यावरण में जो है जीवी अनुक्रमण के साथ साथ पादपों एवं जंतुओं की संख्या एवं जो है विविधता क्या होती है? तो इसमें जो है विविधता बढ़ती है, ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौरासी, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला लखनऊ मंडल के अंतर्गत नहीं आता है? तो यहाँ पे जो है आ, जो है हरदोई नहीं आता है, बाकी सुल्तानपुर, उन्नाव और सीतापुर लखनऊ मंडल के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचासी, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही सुमेलित नहीं है कि कुल रक्त में प्लाज्मा का प्रतिशत जो है पैंसठ प्रतिशत होता है, जबकि पचपन प्रतिशत होता है। अगला है क्वेश्चन नंबर छियासी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे देखा जाए डी ऑप्शन यहाँ पे सही है, यह हृदय की गतिविधि का ग्राफीय चित्रण है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तासी, निम्नलिखित में से कौन सा जो है पर्यटन स्थल उत्तर प्रदेश के आगरा जनपद में स्थित नहीं है? तो यहाँ पे जो है पादरी की हवेली जो है आगरा जनपद में नहीं है, बल्कि बिहार के पटना जिले में है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चयन करें। तो यहाँ पे देखा जाए तो अठारह सौ इकसठ का अधिनियम दे रखा है, तो इसके इस अधिनियम के तहत जो है कानून बनाने की प्रक्रिया में भारतीय प्रतिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत की गई, तो इसका मिलान हो जाएगा चौथे से। अगला है अठारह सौ बानवे का अधिनियम, तो अठारह सौ बानवे के अधिनियम के तहत जो है बजट पर बहस करने का अधिकार सदस्यों को दिया गया, तो इसका मिलान होगा तीसरे से। अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम जो था इसके तहत जो है अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम था, इसके द्वारा राज्य सचिव के पद का सृजन किया गया, तो यहाँ पे मिल जाएगा पहले से, और जो है चौथा मिल जाएगा दूसरे से। तो इस प्रकार यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 89, निम्नलिखित में से कौन एक भारत में संसदीय प्रणाली की विशेषता नहीं है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन भार, भारतीय संसद का संप्रभु होना जो है भारतीय संसदीय प्रणाली की विशेषता नहीं है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नब्बे। नब्बे नंबर क्वेश्चन है कि नाइन्टी सेवन संविधान संशोधन अधिनियम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है कि यह संविधान संशोधन अधिनियम 2012 में लागू हुआ। दूसरा कथन है इसके द्वारा अनुच्छेद 21 के अंतर्गत सहकारी समिति गठित करने के अधिकार को मौलिक अधिकार बना दिया गया। तीसरा कथन है कि अनुच्छेद 43 बी जोड़कर सहकारी समितियों को प्रोत्साहन देने की बात कही गई। और चौथा है संविधान में एक नया भाग नाइन बी जोड़ा गया। तो यहाँ पे नब्बे में देखा जाए तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही जवाब होगा, तीसरा चौथा सही है, जबकि पहला दूसरा गलत है। ठीक है, अगला है क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इक्यानवे में हम लोग देखते हैं, ठीक है, सी ऑप्शन का अनुच्छेद 55 जो है राष्ट्रपति की पदावधि से संबंधित नहीं है। ठीक है, इसके तहत जो है अनुच्छेद छप्पन जो है राष्ट्रपति की पदावधि का वर्णन करता है, जबकि अनुच्छेद 55 में जो है राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बानवे, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि संविधान के अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में राज्य के महाधिवक्ता की व्यवस्था की गई है। दूसरा कथन है महाधिवक्ता की नियुक्ति मुख्यमंत्री द्वारा की जाती है। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे जो है बानवे में देखा जाए तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही है, ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा ऑप्शन यहाँ पे गलत है, क्योंकि महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है और ना कि मुख्यमंत्री द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 93, ट्रैफिक संगठन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो इसका संबंध जो है जीवों तथा वनस्पतियों के अवैध व्यापार से है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौरानवे, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है एक राजधानी जो है नगर बागमती एवं विष्णुमती नदी के जो है संगम पर स्थित है? तो यह काठमांडू बागमती एवं विष्णुमती नदी के संगम पर स्थित है। ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब है ए ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचानवे, प्रभावी राजस्व घाटे की धारणा को किस जो है वित्तीय वर्ष के केंद्रीय बजट से प्रारंभ किया गया था? तो इसको जो है 2011-12 के केंद्रीय बजट से प्रारंभ किया गया था। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। और घाटे की इस अवधारणा को लाने का मुख्य उद्देश्य यह था कि जो है पूंजी संरचना में जो है असंतुलन को व्यक्त किया जा सके, राजस्व के राजस्व खाते की राजस्व खाते की जो है संरचना संरचना का संरचना का जो असंतुलन था उसको व्यक्त किया जा सके। ठीक है, अगला है क्वेश्चन नंबर छियानवे, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है बोन एस में उपस्थित होता है? तो बोन एस में जो है कैल्शियम फॉस्फेट उपस्थित होता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है सही जवाब होगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 97, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में एक निश्चित समय में आज आजीवी पदार्थों की उपस्थिति उपस्थित मात्रा क्या कहलाती है? तो यहाँ पे जो है उपस्थित मात्रा जो है खड़ी अवस्था कहलाती है। यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 98, गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन के कारण होने वाला आनुवंशिक विकार क्या कहलाता है? ठीक है, तो यहाँ पे डाउन सिंड्रोम जो है कहलाता है। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 99, भारत के संविधान का कौन सा उपबंध यह व्यवस्था देता है कि भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं होंगे? ठीक है, तो इसका उल्लेख अनुच्छेद 361 में किया गया है। सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसके तहत ये व्यवस्था की गई है कि भारत के राष्ट्रपति अपने पद की पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं होंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 100, निम्नलिखित में से किसने जो है संप्रभु संप्र शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी? तो यहाँ पे सही जवाब है शंभू महाराज जो है लखनऊ घराने के कथक नृत्य कलाकार थे। इनके पिता जो है कालका प्रसाद कालका प्रसाद महाराज, चाच, चाचा बिंदादीन, बड़े भाई जो है अच्छन महाराज तथा लच्छू महाराज थे, जिनसे इन्होंने नृत्य की शिक्षा ली। ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब होगा बी ऑप्शन। और इन्होंने जो है उस्ताद रहीमुद्दीन रहीमुद्दीन खां से हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा ग्रहण की, इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 101, कौन सा कानून यह निर्धारित करता है कि उच्चतम न्यायालय की समस्त कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी? तो यहाँ पे सही जवाब है अनुच्छेद 348। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 102, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत के पठारी भाग को मालवा और दक्कन के पठार में विभाजित करती है? तो इस नदी का नाम है नर्मदा नदी। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 103, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है सरहिंद युद्ध का परिणाम था? ठीक है, तो 103 का सही जवाब है बी ऑप्शन, शेर खान ने हुमायूं की अधीनता स्वीकार कर ली। यह जो है सरहिंद जो है युद्ध का परिणाम था और 22 जून 1955 को मुगलों एवं अफगानों के मध्य जो है यह युद्ध लड़ा गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 104, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए तथा कूट के माध्यम से सही सुमेलित युग्मों को पहचानिए। तो सीटी स्कैन जो है एक्स किरणें, दूर संचार जो है माइक्रोवेव तरंगे और टीवी प्रसारण जो है रेडियो तरंगे। तो यहाँ पे सभी सही सुमेलित है, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 105, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला है केंद्रीय सतर्कता आयोग जो है गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। दूसरा कथन है केंद्रीय सूचना आयोग सूचना मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे 105 में हम लोग ये देखते हैं, ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है, क्योंकि केंद्रीय सतर्कता आयोग तथा केंद्रीय सूचना आयोग दोनों ही कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत आते हैं, इसलिए दोनों ही कथन गलत हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 106, निम्नलिखित में से किन राज्यों में पंचायती राज की द्विस्तरीय व्यवस्था लागू है? पहला गोवा, दूसरा मणिपुर, तीसरा सिक्किम, चौथा त्रिपुरा। तो यहाँ पे सही जवाब है पहला, दूसरा, तीसरे में लागू है, जबकि त्रिपुरा में नहीं लागू है, क्योंकि तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा देश में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया और इस अधिनियम में सभी राज्यों के लिए त्रिस्तरीय प्रणाली का प्रावधान किया गया, अर्थात ग्राम स्तर, माध्यमिक स्तर और जिला स्तर ये लागू किए गए। परंतु ऐसे राज्य जिनकी जनसंख्या 20 लाख से ऊपर ना हो को माध्यमिक स्तर पर पंचायत को गठन न करने की छूट दी गई है। इसी आधार पर सिक्किम, मणिपुर और गोवा में द्विस्तरीय अर्थात ग्राम व्यवस्था और जिला पंचायत की व्यवस्था लागू की गई है, जबकि त्रिपुरा में त्रिस्तरीय व्यवस्था लागू है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 107, संविधान के किस भाग में अनुसूचित एवं जनजाति क्षेत्र का वर्णन मिलता है? तो यहाँ पे सही जवाब है अनुसूचित एवं जनजाति क्षेत्र के बारे में वर्णन संविधान के 10 भाग में मिलता है। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों को कदाचार के कारण हटाया जा सकता है, इस संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब होगा। पहले दोनों कथन कथन देख लेते हैं। पहला कथन है कि कदाचार मामले की जांच राष्ट्रपति द्वारा उच्च न्यायालय के द्वारा कराया जाएगा। दूसरा कथन है न्यायालय द्वारा मामले में दी गई सलाह राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी नहीं है। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों को कदाचार के कारण भी हटाया जा सकता है, किंतु ऐसे मामले में राष्ट्रपति को यह मामला जांच के लिए उच्चतम न्यायालय में भेजना होता है, ना कि उच्च न्यायालय में। इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरी तरफ संविधान के इस उपबंध के अनुसार उच्चतम न्यायालय द्वारा इस मामले में दी गई सलाह राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी है, इसलिए यहाँ पे दूसरा भी गलत है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 109, सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। तो सूची फर्स्ट में है नदी, सूची सेकेंड में है जहाँ गिरती है। तो नीलसन नदी जो है हडसन की खाड़ी में गिरती है और कोलोरेडो नदी जो है कैलिफोर्निया की खाड़ी में गिरती है, पहले से मिलान हो जाएगा। मिसिसिपी जो है मैक्सिको की खाड़ी में गिरती है और मैकेंजी जो है ब्यूफोर्ट सागर में गिरती है। तो इस प्रकार यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 110। 110 नंबर क्वेश्चन है कि प्लेग एंड पीपुल्स पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इसके लेखक जो थे विलियम एच मैकनील। यहाँ पे ये ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 111 है, नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक की रिपोर्ट राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के समक्ष प्रस्तुत करवाई जाती है। इसके द्वारा किए गए कार्यों पर उचित कार्रवाई करने की अंतिम जिम्मेदारी किसकी होगी? तो इसकी अंतिम जिम्मेदारी जो है संसद की होगी। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। और यह जो है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की जो है रिपोर्ट की जो नियुक्ति है और इससे संबंधित जो अनुच्छेद है वह एक सौ इक्यावन ए के तहत प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 112 है, सफ़ेद सागर नहर कहाँ अवस्थित है? तो यह जो है रूस में अवस्थित है। ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 113 है, सिखों का जनसंख्या के अनुसार उत्तर प्रदेश में क्या स्थान है? तो यहाँ पे आ, सिखों का जो है पॉइंट जो है थ्री पर थ्री टू परसेंट है और तीसरा स्थान है। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन करेक्ट है, जबकि पहला हिंदू दूसरा मुस्लिम है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 114 है, निम्नलिखित घटनाओं को उनके काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। पहला है कांग्रेस के लक्ष्यों में पूर्ण स्वराज की स्वीकृति, यह हुई जो है उन्नीस सौ उनतीस में। और बारदोली किसान आंदोलन हुआ 1928 में। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ जो है 1931 दिसंबर में। इरविन समझौता हुआ 1900 जो है 31 मार्च में। तो यहाँ पे सही जवाब है डी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 115 है, भारतीय मानक समय की यमोत्तर रेखा निम्न में से किन राज्यों से होकर नहीं गुजरती है? ठीक है, तो ये जो है पांच राज्यों से होकर जो है गुजरती है। ठीक है, कौन कौन से? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश है, ठीक है, छत्तीसगढ़ है और आंध्र प्रदेश है। ठीक है, तो नहीं गुजरती है तो झारखंड और तेलंगाना से नहीं गुजरती है, बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 116 है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला है इसका गठन मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा किया गया। दूसरा कथन है इस आयोग में अध्यक्ष सहित कुल पांच पूर्णकालिक मेंबर होते हैं। तीसरा कथन है इस आयोग का अध्यक्ष उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश ही हो सकते हैं। चौथा कथन है कि पदेन सदस्यों में से कम से कम दो महिला सदस्य होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखा जाए एक सौ जो है सोलह में देखा जाए तो यहाँ पे दूसरा और तीसरा, दूसरा और चौथा स्टेटमेंट सही है, दूसरा और चौथा, जबकि पहला और तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 117 है, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि तेलंगाना राज्य की सीमा पाँच राज्यों को स्पर्श करती है। दूसरा कथन है कि मध्य प्रदेश राज्य की सीमा सात राज्यों को स्पर्श करती है। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो यहाँ पे एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह का देखा जाए तो तेलंगाना राज्य की सीमा महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश तथा कर्नाटका सहित जो है चार राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है, इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। ठीक है, और मध्य प्रदेश की सीमा जो है उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान पाँच राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, पहला दूसरा दोनों गलत हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर 118 है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि बरेली में खान बहादुर खान ने विद्रोहियों का नेतृत्व किया। दूसरा कथन है कि जनरल नील ने यहाँ के विद्रोह को समाप्त कर दिया। तो उपरोक्त में से सही कथनों का चयन करें। तो यहाँ पे देखा जाए तो पहला कथन सही है, जबकि दूसरा कथन यहाँ पे गलत है, क्योंकि कैंपबेल ने यहाँ के विद्रोह को समाप्त किया और बहादुर खान खान को फांसी की सज़ा दी गई। तो यहाँ पे जनरल नील नहीं होगा, जो है कैंपबेल नहीं होना चाहिए यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे यहाँ पे दूसरा गलत था, पहला सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 119, निम्नलिखित में से कौन से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह की असफलता के प्रमुख कारण थे? ठीक है, तो यहाँ पे कारण थे जो है शिक्षित वर्ग की उदासीनता, ये भी सही है, योग्य नेतृत्व का अभाव, ये भी सही है, कृषक वर्ग की उपेक्षा, ये भी सही है, विद्रोह का सीमित स्वरूप, ये भी सही है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 120, निम्न में से किसे नवजागरण का अग्रदूत और भारतीय नवजागरण का प्रभात तारा कहा जाता है? ठीक है, तो यहाँ पे 120 का सही जवाब है बी ऑप्शन, राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 121, स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि इनका जन्म सन 1820 ईस्वी में गुजरात के मोरबी जिले में हुआ था। दूसरा कथन है कि वेदों की ओर लौटो का नारा दिया गया। और तीसरा कथन है अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में बम्बई में आर्य समाज की स्थापना की गई। तो उपरोक्त में से सत्य कथन का चुनाव करें। तो यहाँ पे सही जवाब है दूसरा और तीसरा। ठीक है, जबकि यहाँ पे पहला स्टेटमेंट गलत है। 121 में गलत है क्योंकि 1824 में जो है गुजरात के मोरबी में हुआ था दयानंद सरस्वती जी का जन्म, ठीक है, ना कि 1820 में। और इनके बचपन का मूल नाम था मूल शंकर और 1875 में जो है इन्होंने बम्बई में आर्य समाज की स्थापना करी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 122, अंतर्राज्यीय परिषद द्वारा किए जाने वाले कर्तव्यों की प्रकृति तथा उसके संगठन और प्रक्रिया को निर्धारित करता है। तो कौन निर्धारित करता है? 122 में सही जवाब है राष्ट्रपति, ये ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसका उल्लेख जो है अनुच्छेद दो में मिलता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 123, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो अभी कथन में कहा गया है कि लार में एमाइलेज तथा लाइसोजाइम नामक दो एंजाइम पाए जाते हैं। इसका कारण दे रखा है कि एमाइलेज स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है, जबकि लाइसोजाइम भोजन में उपस्थित जीवाणुओं जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायक होता है। तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही है, दोनों कथन तो सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 124, उत्तर प्रदेश का सोनराई क्षेत्र तांबा उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है, यह किस जिले में स्थित है? तो यह ललितपुर जिले में स्थित है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 125, जो है कोल डैम परियोजना अवस्थित है। तो कोल डैम परियोजना जो है सतलज नदी पर स्थित है, सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 126, जनवरी 2024 में जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 रिपोर्ट के अनुसार एक लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी शीर्ष 20 शहरों में उत्तर प्रदेश के किस शहर को चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ है? तो इस शहर का नाम जो है नोएडा है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 127, जनवरी 2024 में भारत एवं किस मध्य एशियाई देश के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास खंजर के ग्यारहवें संस्करण का आयोजन हिमाचल प्रदेश में किया गया? तो सही जवाब है ए ऑप्शन किर्गिस्तान। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 128, 23 जनवरी 2024 को निम्नलिखित में से किसकी जयंती को देश भर में पराक्रम दिवस के रूप में मनाया गया? तो यहाँ पे सही जवाब है सुभाष चंद्र बोस की जयंती को। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। ठीक है, क्योंकि बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस, जनवरी 2024 में जारी ग्लोबल फायर पावर रैंकिंग के अनुसार सैन्य ताकत रैंकिंग में प्रथम स्थान पर अमेरिका रहा। भारत इस सूची में कौन से स्थान पर रहा? तो भारत इस सूची में चौथे पायदान पर रहा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 130, जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा एंटीबायोटिक्स के अत्यधिक उपयोग को रोकने हेतु ऑपरेशन अमृत प्रारंभ किया गया? तो 130 का सही जवाब है ए ऑप्शन केरल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 131, जनवरी 2024 में उत्तर प्रदेश के किस जिले में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा पूर्णता बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया गया? तो यहाँ पे 131 का सही जवाब है वृंदावन मथुरा में। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 132, सूर्य मिशन आदित्य एल वन मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि 6 जनवरी 2024 को यह मिशन सफलतापूर्वक जो है एल वन पर पहुंचा, यानी लैंग्रे लैग्रेंजियन पॉइंट एल वन पर पहुंचा। और दूसरा कथन है भारत सफलतापूर्वक सौर मिशन भेजने वाला विश्व का पांचवां देश बन गया है। तो सही कथन का यहाँ पे चुनाव करें तो यहाँ पे 132 का सही जवाब है, दोनों कथन सही है, इसलिए सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 133, निम्नलिखित में से कौन जो है जनवरी 2024 में भारत के जो है पिछहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में सम्मिलित हुए थे? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही है, फ्रांस के जो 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 है राष्ट्रपति थे जो है Emmanuel Macron, B option correct है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 134, डेजर्ट साइक्लोन 2024 क्या है? तो डेजर्ट साइक्लोन जो है भारत और यूएई के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। और जनवरी 2024 में इसका आयोजन राजस्थान में किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 135, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा वर्ष 2024 को किस वर्ष के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई? तो इसको जो है अंतर्राष्ट्रीय ऊंट वर्ष मनाया जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 136, दिसंबर 2023 में निम्नलिखित में से कौन विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में ऑपरेशन पोस्ट पर तैनात होने वाली पहली महिला जो है चिकित्सा अधिकारी बनी है? ठीक है, तो यहाँ पे सही जवाब है B option Fatima Waseem, B option यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन नंबर 137, जनवरी 2024 में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो यह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है अयोध्या उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 138, दिसंबर 2023 में फोर्ब्स द्वारा जारी विश्व की 100 सर्वाधिक शक्तिशाली महिलाओं की सूची में चार भारतीय महिलाओं को सम्मिलित किया गया। निम्नलिखित में से कौन सूची में सम्मिलित जो है नहीं है? तो इसमें जो है सम्मिलित नहीं है जो है सावित्री जिंदल नहीं है। और इसमें जो महिलाएं सम्मिलित हैं इसमें जो है सोमा मंडल, रोशनी नाडार मल्होत्रा, निर्मला सीतारमन और किरण किरण मजुमदार शाह। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, निम्नलिखित में से कौन दिसंबर 2024 में सीआईएसएफ की महानिदेशक बनने वाली पहली महिला आईपीएस अधिकारी बनी है? तो इनका नाम जो है क्या है? Neena Singh. C option correct answer है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 140, दिसंबर 2023 में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के किस जिले में जो है स्व स्वर्वेद स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किया गया? तो यहाँ पे सही जवाब है वाराणसी। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट है। यह मंदिर जो है 180 फीट है, ऊंचा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 141, दिसंबर 2023 में प्रेरणा देव स्थली भारतीय नौसेना के युद्ध पोत पर तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है। उन्हें किस युद्धपोत पर तैनाती मिली है? तो उन्हें जो है आईएनएस त्रिकंड युद्धपोत पर जो है तैनाती मिली है। ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 142, दिसंबर 2023 में निम्नलिखित में से कौन भारत की पहली महिला टेस्ट अंपायर बनी है?
उनका नाम है Vrinda Rathi. C option correct है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 143, दिसंबर 2023 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा किस अफ्रीकी देश में 10 वर्ष से चले आ रहे शांति मिशन को आधिकारिक तौर पर समाप्त करने की घोषणा की गई? तो यहाँ पे 143 का सही जवाब है ए ऑप्शन माली। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 144, दिसंबर 2023 में तैंतीसवां व्यास सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो यह सम्मान जो है पुष्पा भारती को प्रदान किया गया। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर एक सौ एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस क्वेश्चन है, दिसंबर 2023 में निम्नलिखित में से किन्हें इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण एवं विकास पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो यह पुरस्कार जो है दो लोगों को मिला, ए ऑप्शन बी ऑप्शन, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 146, दिसंबर 2023 में अनीस दयाल सिंह समिति का गठन किया गया। तो इसका गठन जो है संसद सुरक्षा उल्लंघन घटना की जांच हेतु इसका गठन किया गया। बी ऑप्शन करेक्ट है। अनीस दयाल सिंह जो है सीआरपीएफ के महानिदेशक भी हैं वर्तमान में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 147, दिसंबर 2023 में निम्नलिखित में से किस तिथि को विश्व मृदा दिवस मनाया गया? तो विश्व मृदा दिवस जो है 5 दिसंबर 2023 को मनाया गया। बी ऑप्शन करेक्ट है। और इसका मुख्य विषय था मिट्टी और पानी यानी जीवन का स्रोत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 148, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? पुस्तकों का मिलान करना है लेखक से। तो यहाँ पे डी ऑप्शन में है स्मोक एंड एसेज, ये जो है सलमान खुर्शीद की रचना नहीं है, इसके लेखक है अमिताभ घोष, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, दिसंबर 2023 में देश के किस राज्य में भारत के जिला एवं तहसील अदालतों की पहली लाइव सुनवाई संपन्न हुई? तो यह सुनवाई जो है मध्य प्रदेश में संपन्न हुई। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 150, दिसंबर 2023 में अमेरिकी गायिका टेलर स्विफ्ट को Time person of the year घोषित किया गया। निम्नलिखित में से कौन एकमात्र भारतीय हैं जिन्हें टाइम पत्रिका द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया गया है? तो यह जो है महात्मा गांधी को घोषित किया जा चुका है। कब किया गया है? 1950 में। ठीक है, इसलिए बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इसी के साथ ही dhyeya IAS का यूपीपीसीएस का टेस्ट क्रमांक नंबर 17 यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching Examophobia YouTube channel.